This is how we party.
Hello friend, technical Asha के इस न्यू वीडियो में मैं अनुपम आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही important चीज़ बताना चाहता हूं। जैसे कि आपने देखा होगा कि कई बार आपके सिस्टम में copy paste से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो मैं आज उसी का सोल्यूशन लेके आया हूं आप लोगों के लिए, क्योंकि बहुत ही important चीज़ है। मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि आपके सिस्टम में आपने सिस्टम ऑन किया और उसके बाद आप copy और paste कर रहे हैं तो copy paste नहीं होता है, कुछ error आ जाता है जिसमें कि आपका एडमिन से रिलेटेड आपसे पूछता है वो कि एडमिन की मुझे परमिशन चाहिए। तो उस लिए ही ये वीडियो बनाया गया कि उससे परमिशन को आप कैसे हटा सकते हैं या आप एडमिन की परमिशन आप कैसे दे सकते हैं, उस वीडियो में आपको यही चीज़ बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए और बहुत ही ईजी प्रोसेस है, तो एक बार आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि ये मैंने आ, क्या सोल्यूशन मैं इसका आपको दे रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं एक बार।
हाँ तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि आ, कई बार ऐसा हो जाता है कि जैसे कि हम अपने मोबाइल से कोई भी डेटा जो है अपने पीसी पे लेना चाहते हैं, तो वो जो डेटा है हमारा मोबाइल से हमारे पीसी पे तो copy हो जाता है, लेकिन अगर हम अपने पीसी से कोई भी डेटा अपने मोबाइल फ़ोन पे या पेन ड्राइव पे copy करना चाहते हैं तो वो नहीं हो पाता है। तो उसमें आपका क्या error आता है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये मैंने अपने सिस्टम पे ये पेन ड्राइव लगा रखी है जिस पे म्यूजिक लिखा हुआ है। तो मैं अपने जो डेस्कटॉप है उससे आपका कुछ भी copy करूँगा और इसमें paste करके देखता हूँ क्या वो paste हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो चलिए आइए एक बार चेक करते हैं इसको। आ, कुछ भी ले लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ से ये उठा लेता हूँ, ये मेरा पड़ा हुआ एक copy फाइल पड़ी हुई है, इसको मैं copy कर लेता हूँ यहाँ से और ये मैं जाता हूँ अपने पेन ड्राइव में paste करता हूँ। तो देखता हूँ कि ये error आ रहा है। ये देखिए error क्या आ रहा है कि you will need to provide administratorpermission to copy this folder. तो मतलब ये इसमें paste नहीं हो रहा। अब आप कंटिन्यू करते रहेंगे, लेकिन कंटिन्यू जैसे ही करेंगे तो बता रहा है you need permission to perform this action. फिर आप ट्राई अगेन करते हैं, करते जाइए ट्राई अगेन, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इसमें, क्योंकि ये जो है error आ रहा है इसमें, ये एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन मांग रहा है। तो इसमें दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आज जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था कि दो तरीके से इसमें परमिशन लगाई जाती है। या तो फिर आप जिस यूज़र से लॉगिन है, जैसे कि यहाँ पे मैं अनुपम नाम से लॉगिन हूँ, या तो इसको एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन नहीं, इस वजह से copy paste नहीं हो पा रहा है, और या तो फिर आपके सिस्टम में कोई Antivirus भी हो सकता है जिसकी वजह से जो है आप copy paste नहीं कर पा रहे हैं। तो आइए दोनों ही रीजन में आपको बताता हूँ कि ये error जो है क्यों आता है और कैसे इसका रिसॉल्व क्या है, इसमें कैसे आप रिसॉल्व कर सकते हैं। तो आइए एक बार देखते हैं इसको। जैसे कि पहले हम आपको बताते हैं कि यूज़र में एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन कैसे देते हैं। तो जैसे कि आपको मैंने बताया कि मैं अनुपम यूज़र से लॉगिन हूँ, तो मैं इसको कैसे एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन दूंगा या मैं चेक करूंगा कैसे कि इसके, इसमें मैंने एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन पहले से दे रखी है। तो देखते हैं, इसमें सबसे पहले आपको माई कंप्यूटर में जाना है, मैनेज में जाना है और मैनेज में जैसे जाते हैं तो यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शन खुल के आ जाते हैं, कंट्रोल मैनेजमेंट, ये कंप्यूटर मैनेजमेंट आ जाता है। इसके आप अंदर देखेंगे नीचे ऑप्शन आ रहा होगा लोकल यूज़र और ग्रुप का, तो आप उस पर क्लिक करेंगे। इसमें आप यूज़र्स में जाएंगे, जब यूज़र्स पे आप डबल क्लिक करेंगे तो इसमें आपके एडमिनिस्ट्रेटर अनुपम और गेस्ट ये तीन ऑप्शन शो कर रहे हैं। तो एडमिनिस्ट्रेटर देखिए मेरे सिस्टम का डिसेबल हो रखा है, तो इसको या तो आप इनेबल करके देख लीजिए, अगर इनेबल करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है तो ठीक है, नहीं है तो फिर आप एक काम ये भी कर सकते हैं कि आप अपने यूज़र को, जिस यूज़र से आप लॉगिन है उसको एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन दे के देख लीजिए। तो चलिए इसको एक बार एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन देकर दे, देखते हैं। तो अनुपम यूज़र बना हुआ है, इस पर मैंने राइट क्लिक किया और इसकी प्रॉपर्टी पे गए और मेंबर ऑफ में जाएंगे। यहाँ पे तीन ऑप्शन शो करेगा। मेंबर ऑफ में जैसे आप जाते हैं, देखिए जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है एडमिनिस्ट्रेटर, मतलब कि इसको एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन हमने दे रखी है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन नहीं होती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ आप ऐड में आएंगे, यहाँ पे आप एडवांस देखिए आपका windows खुलती जाएंगी। तो यहाँ पे आप सबसे पहला ऑप्शन जो आपका आता है यहाँ ऐड का आता है, ऐड, ऐड में आइए, एडवांस में आइए, फाइंड नाउ पे आइए। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, इसमें आप आकर के एडमिनिस्ट्रेटर का ए टाइप करेंगे तो एडमिनिस्ट्रे-, एडमिनिस्ट्रेटर अनुपम पीसी लिख के आ रहा है। आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप ओके करेंगे, यहाँ से आप ओके करेंगे। Administrator is already in the file, मतलब कि ये मेरा पहले से ऐड है तो ये ऐड नहीं हो रहा है। तो चलिए इसको रहने देते हैं क्योंकि ये आपका बता ही रहा है कि ऐड है, तो इसमें मतलब कि ऐड है। एक बार और हम लोग paste करके देख लेते हैं इसमें डेटा क्या paste हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आइए एक बार फिर से paste करते हैं, जैसे कि इसको ही उठा के मैं यहाँ से paste कर लेता हूँ। ये नहीं दोस्तों, अभी भी देखिए वही error दे रहा है। तो मैंने आपको बताया हो सकता है मेरे सिस्टम में भी Antivirus की वजह से ऐसा हो, तो एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्विक हील का टोटल सिक्योरिटी इंस्टॉल कर रखा है, तो हो सकता है इसकी वजह से भी ये error आ सकता है। तो एक बार इसको ओपन करके देख लेते हैं। चलिए देखते हैं, यहाँ पे ये क्विक हील का आइकन बना हुआ है, देखिए इस पर डबल क्लिक कर लेते हैं। अब जैसे आप देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है सिस्टम इज सिक्योर. इसमें कई ऑप्शन आ रहे हैं, फाइल फोल्डर, ईमेल, इंटरनेट और parental control. अब इसके आगे एक ऑप्शन और आता है एक्सटर्नल ड्राइव एंड डिवाइस का। तो क्योंकि मेरी पेन ड्राइव है और मुझे उसी में या पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड या आप कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस लगाते हैं तो वो इस ऑप्शन में ही आती है। तो इसको ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं क्या है।
एक्सटर्नल ड्राइव में देखिए दिया हुआ है ऑटो रन प्रोटेक्शन ये ऑन है, स्कैन एक्सटर्नल ड्राइव ये भी ऑन है, डेटा थीफ प्रोटेक्शन ये भी ऑन है, स्कैन विंडो मोबाइल ये भी ऑन है। तो मैं मैं इसमें से देख लेता हूँ डेटा थीफ प्रोटेक्शन का जो ये ऑप्शन आपको शो कर रहा है, इसके अंदर जाता हूँ क्योंकि इसमें लिखा हुआ है block access to external drive like USB drive CD, मतलब कि इसने सबको ब्लॉक कर रखा हुआ है। तो इसको एक बार देख लेते हैं क्योंकि ये ऑन मुझे शो कर रहा है। तो इसके अंदर जाते हैं, देखिए लिखा हुआ है read only and no write access to external external drive, और इसमें दूसरा ऑप्शन आ रहा है block complete access to external drive, मतलब कि ये आप पूरा कंप्लीट ब्लॉक कर सकते हैं या फिर आप इसको परमिशन दे सकते हैं no write access to external drive पे। तो इसमें जो टिक लगा हुआ है उसको लगा रहने देते हैं फ़िलहाल, और इसको यहाँ से सेव चेंज करते हैं और इसको यहाँ से ऑफ एक बार करके देखते हैं, क्योंकि मुझे ब्लॉक नहीं करनी है अपनी पेन ड्राइव। तो ये ब्लॉक, ये जो डेटा थी प्रोटेक्शन है, इसको हम यहाँ से ऑफ करते हैं। चलिए ऑफ कर दिया है। अब इसको एक बार फिर से हम जो है copy paste करके देखते हैं। ये जैसे कि मैं अभी copy कर रहा था, ये मेरा पड़ा हुआ है वीडियो, को एक बार copy करके देखते हैं क्या ये हम सक्सेस हुए हैं कि नहीं। ये देखिए दोस्तों, copy होने लगा। तो इसका मतलब ये है कि हमारा एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन तो थी, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में भी बताया कि एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन नहीं होती तो भी सेम यही error आएगा, और या फिर आपके Antivirus पड़ा हुआ है तो भी आपका यही प्रॉब्लम आ सकता है। तो चलिए आइए दो तीन फाइलें और copy करके हम देख लेते हैं इसमें हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलिए मैं इसमें से ये एक्सेल की फ़ाइल copy करके देखता हूँ। ये आए, यहाँ paste कर रहे हैं। Are you sure you want to copy this without properties? Yes करते हैं जी, copy हो रहा है ये हमारा। चलिए दो तीन फाइलें और copy कर लेते हैं। इस फोल्डर, इसको वर्ड की फाइल को copy करके देखते हैं क्या बताता है। बिल्कुल फाइल हो रही है हमारी copy, तो मतलब कि ये बिल्कुल सक्सेस है। आपका ये जो Antivirus है उसकी सेटिंग से ये ब्लॉक था। तो अगर कभी ऐसी कुछ प्रॉब्लम आ जाती है आपके सिस्टम में तो आप दो चीज़ें चेक कर सकते हैं। एक तो आप एडमिन की परमिशन चेक कर सकते हैं, दूसरा आप अपना Antivirus चेक कर सकते हैं। जैसे कि मेरे में क्विक हील पड़ा था, अगर मान लीजिए आपके में भी क्विक हील पड़ा है या यही error आ रहा है तो आप उससे इनेबल डिसेबल करके देख सकते हैं डेटा थीफ प्रोटेक्शन को। और अगर आपके में कोई और Antivirus है तो बिल्कुल आप उसको भी देख सकते हैं। अगर आपसे नहीं हो पा रहा है या आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो मेरे इस वीडियो के कमेंट में आप मुझे टाइप करके बिल्कुल आप मेरी मदद ले सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत thanks आपका, और आज के लिए इतना ही।
हाँ तो दोस्तों, मैंने आपको इस वीडियो में ये बताया है कि copy और paste से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उसको आप कैसे सही कर सकते हैं। तो अगर आपको ये video pasand aaya ho तो आप इसको लाइक करें, share करें और subscribe भी ज़रूर करिए, क्योंकि मैं डेली न्यू अपडेट्स कुछ लेके आता रहता हूँ आप लोगों के लिए। तो आपको अगर ये video pasand aaya ho तो आप Technical Asha से जुड़े रहिए और न्यू वीडियो देखते रहिए।